दोस्तों बड़ी खबर, nagpur अंबाझरी पुलिस स्टेशन अंतर्गत जोन टू के एसीपी और यहाँ एक बार है जिसका नाम है इल्यूजन्स बार। इल्यूजन्स बार में कुछ नाबालिगों द्वारा एसीपी और नाबालिग के बीच में झड़प की खबर सामने आई है, जिसको देखते हुए हम आपको सीधा ग्राउंड रिपोर्टिंग लेकर चलते हैं इल्यूजन्स बार, जहां पे घटना घटी। इकतीस मार्च की रात zone two nagpur zone two ACP को एक खबर मिलती है कि एक बार में कुछ नाबालिग बैठे हुए हैं, ड्रिंक कर रहे हैं, हुक्का पी रहे हैं और उस बार का नाम है, मेरे आप पीछे देख सकते हैं, इल्यूजन्स बार। उसके नीचे लिखा है मीट योर सेल्फ। लेकिन मीट योर सेल्फ का एक बड़ा अजीब सा उदाहरण देखने को ये मिला कि जब एसीपी यहाँ पहुँचे, जो सूत्र से उनको जानकारी मिली है, उसके बाद यहाँ पहुँचे तो वास्तव में देखा गया कि कुछ नाबालिग यहाँ पे बैठ के हुक्का पी रहे हैं और वास्तव में वो भारी, अ, नशे में थे, हेवी डोज करके थे, ड्रिंक करके थे। एसीपी ने इस संबंधित उनसे पूछताछ की, उसे समझाने की कोशिश की उन्हें, लेकिन उसमें से जो नाबालिग दो तीन ऐसे लड़के थे जो पॉलिटिकल कनेक्शन था उनके पिता का शायद बताया जा रहा है, जिसकी वजह से उन्होंने एसीपी को ही धमकी दे डाले। एसीपी को उन्होंने बताया कि तू मुझे जानता नहीं है, मैं तेरा वर्दी उतरवा दूंगा, मैं गढ़चिरौली जैसे जिले में तेरा ट्रांसफ़र करा दूंगा। एसीपी को नाबालिग ने ये बातचीत की। अब बातचीत ही नहीं बल्कि उनका कॉलर भी पकड़ा और सूत्र बताते हैं कि एसीपी के कपड़े भी उन्होंने फाड़ दिए। अब एक बड़ा सवाल ये उठता है कि एक नाबालिग अगर इस तरीके से बात करता अपने पिता के पॉलिटिकल सोर्स का, अगर वो गलत फायदा उठाता है तो फिर उस पर क्या कार्रवाई होनी चाहिए। सूत्र बताते हैं कि उन नाबालिगों के ऊपर तीन सौ तिरपन जैसी धाराएं दर्ज नहीं की गई है, लेकिन बार मालिक नितिन शुक्ल और गौरांग सत्यार्थी इनके ऊपर मामला दर्ज किया गया है। अब सु-, सवाल ये उठता है कि जब बार में बिना आधार कार्ड के, अ, कैसे एंट्री की गई, जब बार में, अ, नाबालिग अलाउड नहीं है तो फिर यहाँ पे नाबालिग नशे की हालत में कैसे पाए गए। देर रात तक बार खुले रहना, पब खुले रहना, आए दिन इस तरह की घटनाएं सामने आती रहती इसकी वजह से। जबकि nagpur में हुक्का बंद है, इसके बावजूद भी यहाँ पर हुक्का का सेवन किया जा रहा था, ऐसा सूत्र बताते हैं। हालांकि पुलिस इस मामले में कुछ भी बताने को, कहने को तैयार नहीं। अब नाबालिग जो अपने पिता के पॉलिटिकल सोर्स का गलत फायदा उठा रहे थे, सवाल ये उठता है कि वो नाबालिग जिनके भी बच्चे थे उनके पिता किस पॉलिटिशियंस के करीबी हैं, किस पॉलिटिक्स, पॉलिटिशियंस के साथ उठते बैठते हैं और किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, वो भी एक बड़ा सवाल उठता है। आखिर इस तरीके का वक्तव्य एक नाबालिग एसीपी से करे, अपने आप में एक बड़ा प्रश्न nagpur में कर रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ मैं वीर सिंह।